हेलो एवरिवान आज हुम इस वीडियो में कमपैर्जियों करेंगे POCO F3 GT में और POCO X3 में और देखते हैं कि बेस्ट फोन कौन सा है तो बात कते हैं डिस्पले से तो दोनों की सेम है 6.5, 67 इंच की और दोनों फोनों का रेजुलेशन 1080 मार्टिपाल, 24 पिक्सल IPS LCD डिस्पले और आपको दोनों ही फोनों में 120 हर्ट का रिफेसिट मिल जाता है और बात कते हैं हार्डवेर की तो POCO F3 का है Miratee का Damacy T1200 का CPU 3.2 का हार्ड, OCTACOR का और 6 नैनमिटेर्स का फिन फैट और POCO X3 का है Snappling का 732 G का CPU 2.2 का हार्ड, OCTACOR का और 8 नैनमिटेर्स का फिन फैट और GPU 618 का और बात कते हैं Back camera की तो POCO F3 GT का है Triple, Jomain Chemistry 4 मिसल का और POCO X3 का है Quadmi, Jomain Camera है OHSC 4 मिसल का और बात कते हैं Fund camera की तो POCO F3 का है 16 का और POCO X3 का है 20 का दोनों में सेंसर है SONI का और POCO F3 में बैटरी है 5,000, 55 एमिज की और POCO X3 में है 6,000 एमिज की और दोनों फोने की बैटरीप्स मौनिबल है आप दोनों की बैटरी को निकाल ने सकते है बात कते हैं चार्जर की तो POCO F3 का है 67 वाट का और POCO X3 का है 33 वाट का दोनों में टैप्स का स्पोर्ट है दोनों में आपको और आर्ज भी की और POCO F3 की मैमोरी में 118 भी 126 भी की और X3 में है 14 भी 118 भी की और POCO F3 में आपको Android 11 मिलता है X3 में है Android 10 बात कते हैं प्राइज की तो POCO F3 का है स्टार्टिंग 26,900 निनामर पे और POCO X3 का है स्टार्टिंग 14,900 निनामर पे तो खिर आपको दोनों कोन में सी कौन सा फोन परस्तन आया कौन बोक्स में ज़र बताना